कि नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है मैं विद्धश इंकर तिवारी कुई दिल्ली में भड़के दंगे के बाद जिस तरीके से दिल्ली हाई कोट के जज मुर्ली धर्राओ का तबादला किया गया है उसके बाद ये सवाल उठ रहा है कि क्या उनका तबादला इसलिए किया गया क्योंकि उन्होंने बीजेपी की तीन निताओं के खिलाफ एफ आई यार के आदेश दिये थे कांग्रेस ने इसको ले करके तगड़ावार किया है और सोसल मीडिया पे बकाइदा इसको ले करके बहस हो रही है कि रातो रात मुर्ली धर्राओ का तबादला क्यों क दिया दरशल तबादला जो हुआ है वो तु हुआ है नियम कानून के तख थी क्योंकि हाई कोड के जस्टिस का जो तबादला होता है वो सुप्रिम कोड की जो कॉलेजियम है उसकी सिपारिस पे किया जाता है मुर्ली धर राव समे तीन जस्टीज के तबादले को लेकर करके कॉलेजियम ने 12 फरवरी को अपनी सिपारिस भेजी थी ये बात अलग है कि तबादले पर जो सिपारिस की गई थी तबादले को लेकर के उस पर जो अमल हुआ वो हुआ 26 तारिख की रात को बस उससे पहले 25 बटे 26 की रात को हाई कोट ने रात में सुनवाई की थी, दीन में सुनवाई की थी, बीजेपी के तीनों नेताओं को जो तलवंत सिंग हेग जस्टीस और मुरली धर्राव उन्होंने भरी अदालत में उसकी क्लिपिंग सुनी थी और सुनाई थी, बकायदे जो तुसार मेहता है, सॉलिसीटर जनरल उनसे पूछा था कि क्या आपने ये सुना है, देखा है, उन्होंने मना कर दिया था, तो उसलिए उसको सुनवाया गया और उसे दिखाया भी गया, फिर ये भी कहा गया कि जो पुलिस अफसर हैं, इंक्लूडिंग कमिशनर, उनके तो उस चेंबर में कई चैनल लगे हुए होगे, कई टीवी लगी होगी, उसमें उन्होंने देखा होगा, फिर आखिरकार अनुराग, ठाकूर, प्रवेश, बर्मा और कपिल मिस्रा के खिलाफ एफ आईयर क्यो नहीं दर्ज की गई, क्यो नहीं करवाई की गई, माना ये ज दा रहा है कि जो 23 तारीख को जाफराबाद में खुली सड़क पे धरना देने की कोशिस की गई, C.E.A. के खिलाफ धरना ये बलकि दिया गया, उसी के प्रक्रिया स्वरूप, जब कपिल मिस्रा अपने दलबल के साथ वहां पूचे, तो फिर उन्होंने वहां से निकल करके और मौशपूर में जा करके ये बयान दिया था कि अभी चुकी बिदेशी महमान डोनाल्ड ट्रम्प अमेरिकन राश्पती आ रहे हैं, इसलिए हम दो दिन चूप रहेंगे या तीम दिन चूप रहेंगे, उसके बाद हम पुलिस की भी नहीं सुनेंगे, सड़क खाली करो. अब दूसरी तरफ से जो ये तरक दिया रहा है कि इसी के बाद ये दंगा भड़का, 24 और 25 तारीकों डोनाल्ड ट्रम्प यहां पे थे, 24 तारीकों शुरुवात हो चुकी थी, इसकी प्रिष्ट भूम तो 23 तारीकों ही बन गई थी. एक पक्षिये कह रहा है कि कपिल मिस्त्रा की वज़ासे दंगा भड़का, जबकि जो सामने हकीकत आ रही है, अभी तक मरने वालों के संख्या 37 और घायलों के संख्या 2500 के पार बताई जा रही है. मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है जादा हो सकती है क्योंकि 30 लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है क्या इतने बड़े दंगे को अंजाम बिना तयारी के बिना साजिस के दिया जा सकता है केन सरकार की तरफ से ग्री मंत्राले इस तरफ ही सारा कर चुका है कि बकायदे इसके लिए साजिस रची गई थी क्योंकि पाकिस्तान जानता था कि डोनाल्ड ट्रम्प की यात्रा के दोरान जीस तरीके से वो कस्मीर में उत्पात मचा सकता है वो मचाएगा तो सिधे सिधे निस्ताने पर आ जाएगा लिहाजा अब की बार उसने उत्पात मचाने का तरीका बदल दिया दंगे वाले दिन ही ये बात भी आ गई कि इसमें भी पी एफाई कनेक्सन है और साहिन बाग में जो एक नेता इन्वाल्व था यानि कि जो अगवाई कर रहा था वही इसमें भी इन्वाल्व है फिर दिली के मुखे मंत्री अरविंद के जिरिवाल ने का है कि नहीं बाहर से लोग आये थे लिहाजा यूपी बार्डर को सील किया जाए और उस पे निगरानी रखी जाए तरह तरह की बाते आई बट दो दूसरी बात कि चुनाओ के दवरान दिये गए भास्त्रों के लिए या बयानों के लिए अब इसी स्टेज पे आकर के हाई कोड का सब्थ होना कि उनके खिलाफ एफ यार की जाए और उसके बाद ये तवादला होना क्या इनका आपस में लिंक है तो सरकार के पास सिधा जबाब है कि तो कॉलेजियम कि सिपारिस पर की गई है लेकिद एक चीज का सरकार के पास वाब नहीं है कि रातो रात उस पे उस सिपारिस पर अमल क्यों की गई? जब ये बिरेंट स Lindhrora और तलबंन तो फिर रातो रात उस पर अमल क्यों किया गया इसी को लेकर के कांग्रेस आग बबुला है कि बीजेपी नेताओं को बचाने के लिए ऐसा किया गया हाई कोड जो है वो एफाई यार का आदेश दे चुका था बीजेपी को सरकार को ये लगा कि यदि नेताओं के खिलाफ ये है कि क्या इनके बयान और इनके भासवरबाजी की वज़े से दंगा फैला या इसकी साजी सरची गई थी बयान तो महज बहाना बना इसकी तफसील से जाच हो तब ही जाकर कर के पता चलेगा और निश्चीत रूप से जो ताबादला हुआ है उसकी टाइमिंग को ले कर के जो विवाद हो रहा है उस बात में दम है बट रभी संकर प्रसाद जो के इंद्री कानूनमंत्रि है उनका कहना है कि जो कुछ भी हुआ है प्रोसीजर के तहत हुआ है इसको ले करके सुर सराबा करने की जूरत नहीं है वो कांगरिस क्या बात करेगी जिसके हाथ जो 84 दंग थैंक यू